दोस्तों यहाँ पर मैं अपना वाई टी स्टूडियो ऐप को पहले ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पर मैं एनालिटिक पर करता हूँ क्लिक और उसके बाद जो आपको मिलता है यहाँ पर रिसर्च टैब का ऑप्शन, इस पर मैं कर लेता हूँ क्लिक, ठीक है। और क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ, क्या सर्च करता हूँ, मैं लिखता हूँ एक कीवर्ड यूट्यूब चैनल कैसे बनाएं, ठीक है। इस प्रकार से मैं लिख कर और यहाँ पर सर्च कर देता हूँ। अब देखिए मैंने सर्च किया यूट्यूब चैनल कैसे बनाएं, तो देखिए मेरे पास कितना वीडियो आ रहा है। सबसे पहले मनोज भाई का वीडियो आ रहा है, दूसरा नंबर में देखते हैं यहाँ पर एक वीडियो आ रहा है जो कि अभी अपलोड हुआ है, ये वीडियो देखते हैं 22 घंटा पहले। और तीसरा नंबर में किसका वीडियो आ रहा है यहाँ पर, स्प्रेडिंग ज्ञान का वीडियो। आपको पता है यूट्यूब पर ये वीडियो अभी क्यों आ रहा है? यहाँ पर देखिए अगर आप यूट्यूब पर भी सर्च करेंगे ना इस कीवर्ड को, यूट्यूब चैनल कैसे बनाए, तो आपको पहला वीडियो आपको किसका मिलेगा, मनोज भाई का, दूसरा वीडियो आपको ये वाला मिलेगा और तीसरा वीडियो आपको ये वाला मिलेगा। तो इस प्रकार से ये तीन वीडियो यूट्यूब पर क्यों रैंक कर रहा है पता है? क्योंकि यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ क्यों रैंक कर रहा है। क्योंकि देखिए अब मैं YouTube पर चलता हूँ, ठीक है, मैं YouTube ओपन कर लिया हूँ और यहाँ पर पहले क्या करता हूँ, टर्न ऑन इनगोटी मोड को ओपन कर लेता हूँ। और यहाँ पर देखिए मैं जाता हूँ सर्च बॉक्स में और यहाँ पर टाइप करता हूँ यूट्यूब चैनल कैसे बनाएं। अब देखिए मेरे पास जो रिजल्ट आया है, सबसे पहले देखो यहाँ पर किसका वीडियो आया है, मनोज भाई का वीडियो। उसके बाद देखिए स्प्रेडिंग ज्ञान का वीडियो और यहाँ पर दोस्तों उसके बाद जुन्नू के टेज का नीचे आ रहा है। यानी दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो इस प्रकार से आपको दिख रहा है। सबसे नीचे यहाँ पर देखिए चार नंबर में मेरा वीडियो आपको दिखाई दे रहा है। तो पता है आपको ये सब वीडियो यहाँ पर टॉप में क्यों रैंक कर रहा है? कहीं ना कहीं इसका जो डिस्क्रिप्शन है लाजवाब डिस्क्रिप्शन है, यानी कि ये जो डिस्क्रिप्शन जो भरा है अपना, तो अच्छी तरीके से अपना डिस्क्रिप्शन को डाला है, इसलिए कहीं ना कहीं इसका वीडियो यहाँ पर रैंक कर रहा है। यहाँ पर देखिए मैं क्या करता हूँ, सेकंड वाले वीडियो को ही प्ले कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने वीडियो को प्ले कर लिया। अब यहाँ पर देखिए क्या करता हूँ, इसका डिस्क्रिप्शन को ओपन करता हूँ। तो देखिए इसका जो डिस्क्रिप्शन है, यहाँ पर देखिए इसका डिस्क्रिप्शन में जो भी यहाँ पर कीवर्ड वगैरह डाला गया है, यहाँ पर देख सकते हो सारा चीज, यानी कि कहीं ना कहीं ये अच्छी तरह से अपने डिस्क्रिप्शन को डाल कर रखा है, जिसके कारण कहीं ना कहीं इसका वीडियो नंबर दो में अभी रैंक कर रहा है। और इसके वीडियोस पर अगर आपको व्यू ही दिखाऊं, यहाँ पर देखिए मैं क्या करता हूँ, इस प्रकार से बैक करता हूँ। इस वीडियो पर टोटल व्यूज कितना है, दो करोड़ व्यूज, आप देख सकते हो। तो इतना व्यूज क्यों है? कहीं ना कहीं अपने डिस्क्रिप्शन को सही तरीके से फिल करके रखा है। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि अगर आप जो भी यूट्यूब पर वीडियो डालते हो तो कहीं ना कहीं अगर आपके वीडियोस पर व्यू नहीं आता है तो हो सकता है कि अपने डिस्क्रिप्शन को सही से नहीं लिखते होंगे। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि एक यूट्यूब वीडियोस का डिस्क्रिप्शन लिखने का सही तरीका क्या है, यानी कि आपको अपने डिस्क्रिप्शन को कैसा लिखना है जिसके बाद आपके वीडियो भी इस प्रकार से यूट्यूब सर्च में जाएगा, आपका वीडियो वायरल होगा। तो आज मैं आपको डिस्क्रिप्शन डालने का सही तरीका आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। लेकिन इससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर देना। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि यहाँ पर देखो मैं अपना वाई टी स्टूडियो ऐप को ओपन करता हूँ, यहाँ पर मैं कंटेंट पर करता हूँ क्लिक। तो देखो मेरे पास मैंने लेटेस्ट में अभी एक वीडियो अपलोड किया हूँ, यहाँ पर इस वीडियो को अपलोड किया हूँ एक घंटा पहले, जो कि अनलिस्टेड में, अभी तक इसको पब्लिक नहीं किया हूँ। अब यहाँ पर पहले इसका डिस्क्रिप्शन डालूंगा, टेक्स्ट डालूंगा, तब ना पब्लिक करूंगा। तो यहाँ पर देखिए इस वीडियोस का मैं डिस्क्रिप्शन आपको फिल करके दिखाने वाला हूँ कि मैं अपने डिस्क्रिप्शन को कैसे फिल करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, इस वीडियोस को ओपन कर लेता हूँ और वीडियो में ओपन किया, यहाँ पर देखिए टाइटल मैंने ऐड कर दिया हूँ, लेकिन डिस्क्रिप्शन अभी तक ऐड नहीं किया हूँ। यहाँ पर देखिए डिस्क्रिप्शन में कुछ अभी नहीं है, ब्लैंक है पूरा। तो अभी आपके सामने जस्ट मैं इसका डिस्क्रिप्शन फिल करने वाला हूँ। तो डिस्क्रिप्शन कैसे डाला जाता है, अब देखिए डिस्क्रिप्शन डालने के लिए पहला काम को क्या करना है, जो भी अपना टाइटल देते हो टाइटल को कॉपी करो पहला काम, और यहाँ पर डिस्क्रिप्शन के सबसे टॉप में एक बार चिपका दो इस प्रकार से। ये काम आपको जरूरी करना है। कहीं ना कहीं यूट्यूब का एसईओ इस प्रकार से कुछ काम करता है, आपको ये डालना ही है, ठीक है।
अब यहाँ पर ये हो गया पहला काम। अब देखिए डिस्क्रिप्शन मुझे और भी चीज़ डालना है, क्या डिस्क्रिप्शन में सिर्फ यही रखना है? नहीं। अब देखिए मैं क्या करता हूँ, मैं अपने डिस्क्रिप्शन में देखना कुछ मतलब प्रोडक्ट का बाइंग लिंक देता हूँ, जैसे कि जो भी मैं प्रोडक्ट को यूज करता हूँ, डीएसएलआर हो गया, लाइट हो गया, तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर देखिए मैं सारा लिंक वगैरह यहाँ पर ऐड करके रखा हूँ अपने नोट्स में। इसको यहाँ से कॉपी कर लिया और इस प्रकार से कॉपी करके अपना बाइंग लिंक यहाँ पर दे दिया। लेकिन सिर्फ इतना डालने से आपका वीडियो वायरल नहीं होने वाला है, ये तो बाइंग लिंक मैंने डाला। लेकिन अब देखिए मेन खेल आता है डिस्क्रिप्शन का, वो क्या पता है, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखना है आपको योर क्यूरीज। तो यहाँ पर देखिए मैंने टाइप किया योर क्यूरीज, ठीक है, और यहाँ पर क्या करता हूँ, इस प्रकार से एक डैश का आइकन दे देता हूँ। इस प्रकार से मैंने दे दिया। अब देखिए यहाँ पर मुझे कुछ कीवर्ड डालना है इस टाइटल से रिकॉर्डिंग, यानी कि जो भी जिस टाइटल पर मैं वीडियो इसको अपलोड कर रहा हूँ, इस टाइटल से रिकॉर्डिंग मुझे कुछ कीवर्ड डालना है, जो कि कीवर्ड मुझे कहाँ से पता चलेगा। तो बहुत लोग क्या करता है, यहाँ पर रैपिड टैग का यूज करता है, गूगल कीवर्ड रिसर्च टूल का यूज करता है, लेकिन पर्सनली मैं वीडियो कहाँ पर अपलोड करता हूँ, यूट्यूब के एप्लीकेशन पर, तो मैं यूट्यूब का ही सहारा लेता हूँ। अब कैसे, यहाँ पर देखिए, इसके लिए क्या करना है, आपको यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। और पहला काम यहाँ पर टर्न वन इनगोटी मोड जो मैंने ओपन करके रखा हूँ ना, तो आपको यहाँ पर टर्न वन इनगोटी मोड पहले ओपन कर लेना है। तो मैंने टर्न वन इनगोटी मोड ओपन कर लिया। अब देखिए यहाँ पर क्या करना पता है, सर्च में जाना है और क्या सर्च करना पता है, मेरा देखिए वीडियो का टाइटल क्या है, यहाँ पर देखिए व्यूज कैसे बढ़ाएं। अब मैं क्या करूंगा, यूट्यूब पर सर्च करूंगा, यहाँ पर मैं लिखता हूँ V I E W views kaise badhaye। इस प्रकार से मैंने सर्च किया ना। अब यहाँ पर देखो मैं व्यूज कैसे, सिर्फ यहाँ पर बी दूंगा, यहाँ पर देखिए बहुत सारा चीज़ यहाँ पर आ रहा है कीवर्ड, ये जो सारा कीवर्ड आ रहा है ना, अब इनमें से क्या करना पता है, जो इंस्टाग्राम वाला आपको दिख रहा है ना, इसको मत लेना, ठीक है, इंस्टाग्राम वाला मत देना, बाकी सारा कीवर्ड को ले लो यहाँ से। अब ये कीवर्ड आपका कॉपी कैसे होगा, इसके लिए देखिए मैं स्क्रीनशॉट लेता हूँ इस प्रकार से। एप्लीकेशन यूज करता हूँ copy text on screen, Play Store पर आपको बहुत सारा एप्लीकेशन मिल जाएगा जो कि कॉपी टेक्स्ट ऑन स्क्रीन, ठीक है। तो इस प्रकार से डाउनलोड कर लेना है। अब इसको मैं क्या करता हूँ, ओपन कर लेता हूँ, यहाँ पर इमेज पर करता हूँ क्लिक और यहाँ पर देखिए उस स्क्रीनशॉट से मैं सारा टेक्स्ट निकाल लूंगा। इस प्रकार से एड कर लिया। यहाँ पर देखिए मैं क्या करता हूँ, कॉपी कर लेता हूँ, कॉपी कर लिया मैंने इस प्रकार से। अब यहाँ से देखिए टेक्स्ट सारा कॉपी हो जाएगा तुरंत, यहाँ से देखिए कॉपी हो गया और इस प्रकार से कॉपी हो गया। अब मैं क्या करूँगा, इसको इन्हीं से रिलेटेड यहाँ पर डाल दिया, सारा टेक्स्ट को डाल दिया। अब यहाँ पर नीचे कर लेता हूँ। अब यहाँ पर इंस्टाग्राम वाला जो है ना, इसको हटा दो, क्योंकि इंस्टाग्राम पर आप नहीं बता रहे हो, यूट्यूब पर व्यूज बढ़ाना मैं सिखा रहा हूँ। अब ये हो गया, इसको भी हटा देता हूँ इंस्टाग्राम वाला। चलिए मैं यहाँ से हटा देता हूँ, आप भी देख लेना इस प्रकार से, ठीक है। तो मैंने हटा दिया इस प्रकार से, चलिए ये हो गया। अब देखिए क्या करना है, इस प्रकार से आपको कुछ और कीवर्ड डालना है। वो कीवर्ड क्या डालना है, एक बार इंग्लिश कीवर्ड में डाल सकते हो यहाँ पर। तो मैं क्या करता हूँ, यूट्यूब पर ये देखता हूँ कि इंग्लिश में लोग क्या सर्च करेंगे इस कीवर्ड को। तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ how to increase views, how to increase views. यहाँ पर देखिए मैंने डाला इस प्रकार से व्यूज वन यूट्यूब, ठीक है। इस प्रकार से देखो यहाँ पर बहुत सारा यहाँ पर आ रहा है इस ये सारे कीवर्ड। तो इन सारे कीवर्ड का भी आप क्या करो, एक स्क्रीनशॉट ले लो यहाँ पर फट से, मैं ले लिया। अब जाता हूँ copy text on screen application में और यहाँ पर देखिए एक बार बैक कर लेता हूँ, इमेज पर करता हूँ क्लिक और गैलरी पर क्लिक करता हूँ, उस इमेज को एड कर लेता हूँ।
और सारा टेक्स्ट यहाँ पर भी निकल जाएगा तुरंत एक झटके में, ठीक है। इस प्रकार से देखिए मैं क्लिक करता हूँ और सारा टेक्स्ट यहाँ पर निकल जाएगा। तो यहाँ पर देखिए सारा टेक्स्ट यहाँ पर रेडी हो चुका है, इसको कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर मैं क्या करता हूँ अपने डिस्क्रिप्शन में इसको ऐड कर देता हूँ। ये हो गया मेरा। अब मैंने कुछ कीवर्ड डाल लिया, आप चाहो तो और थोड़ा बहुत कीवर्ड डाल सकते हो अलग तरीके से, जैसे कि Youtube पर कोई सर्च कर सकता है कि अपना वीडियोस में Views kaise badhaye हैं, ऐसे भी सर्च कर सकता है, तो आप डाल सकते हो, ठीक है। अब ये हो गया। बाकी देखिए यहाँ पर आता है जो कि हैशटैग डालने का। अब हैशटैग कैसे डालना है, यहाँ पर देखिए आपको इस प्रकार से जाना है और यहाँ पर मैं हैशटैग डाल देता हूँ, लिखता हूँ व्यूज, व्यूज kaise badhaye आ रहा है, इसको सेलेक्ट कर देता हूँ। बाकी यहाँ पर फिर से मैं टाइप करता हूँ hashtag increase views, increase views मैंने सेलेक्ट कर लिया, इसको भी डाल दिया। अब यहाँ पर क्या करता हूँ मैं डाल देता हूँ व्यूज, इस प्रकार से देता हूँ वायरल दे दिया एक हैशटैग, ठीक है। अब देता हूँ V I E W S views. तो दोस्तों मैंने इतने सारे हैशटैग को डाल लिया। अब यहाँ पर एंड में अपने चैनल का नाम भी हैशटैग डाल सकते हो, hashtag creator search two point zero मैंने डाल दिया। अब देखिए ये हो गया आपका जो डिस्क्रिप्शन का काम था, आपका डिस्क्रिप्शन का काम कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। बाकी अगर आपको कोई लिंक वगैरह एक्स्ट्रा डालना है किसी वीडियोस का वगैरह का तो डाल सकते हो। तो इस प्रकार से मैं अपना डिस्क्रिप्शन को फिल करता हूँ। उसके बाद देखिए यहाँ पर मैं कर देता हूँ सेव, ठीक है। अब इसको मैंने सेव कर दिया तो मेरा वीडियो सेव हो चुका है। अब मेरा डिस्क्रिप्शन जो रेडी हो चुका है, चलिए यहाँ पर दिखाता हूँ दोबारा। तो यहाँ पर देखो मैं अपने डिस्क्रिप्शन को पूरा भर लिया हूँ। तो इस प्रोसेस से मैं अपने वीडियोस का डिस्क्रिप्शन को भरता हूँ और इसी प्रोसेस से मेरे कई सारे वीडियो वायरल भी हुआ है। तो इस प्रोसेस से आप भी अपने वीडियो को डिस्क्रिप्शन डाल सकते हो। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया है लाइक करना, और अगर आप चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर देना। चलिए मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।